हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल Exam Format पर। फ्रेंड्स, ये वीडियो स्टडी रिलेटेड ना होके वैकेंसी से रिलेटेड है। ये झारखंड उत्पाद सिपाही New Vacancies के रिलेटेड वैकेंसीज के आधार पर आधारित है और विथ प्रूफ पे हम ये प्रूफ दिखाने जा रहे हैं कि ये वैकेंसीज कब तक आ सकती है। चलिए देखते हैं क्या है इसमें प्रूफ क्या है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग की ओर से है। इसे प्रेषित किया गया है आपको कार्मिक विभाग की ओर से। किसे भेजा गया है तो कर्मचारी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेजा गया है। ये 11 जनवरी 2020 को भेजा गया फ्रेंड्स। देखते हैं इसमें क्या है। विषय उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग रांची के अंतर्गत विभिन्न संवर्गों के पद पर नियुक्ति हेतु अधियाचना का प्रेषण। नियुक्ति के लिए अधियाचना भेजा जा चुका है फ्रेंड्स। इसमें आ, कार्मिक विभाग ने अपना अधियाचना भेज चुकी है जेएसएससी को, और जेएसएससी कभी भी इसका नोटिफिकेशन निकाल सकती है। आगे देखते हैं क्या है। महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त विषय उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग रांची अंतर्गत विभिन्न संवर्गों के पदों पर नियुक्ति के अनुशंसा हेतु नियुक्ति नियमावली के प्रति सहित मूल में अधियाचना भेजा चुकी, जा चुकी है। मूल अधियाचना मतलब जो कार्मिक विभाग ने जो अधियाचना बनाया है उसको भेजा जा चुका है जेएसएससी को। अब जेएसएससी उसी का नोटिफिकेशन निकालेगी और आवेदन मंगाएगी स्टूडेंट से। फिर देखते हैं क्या क्या इसमें पोस्ट निकाला गया है। तो उत्पाद लिपिक, ये है क्लर्कियल पोस्ट, चौदह सीट है। नेक्स्ट है उत्पाद लिपिक बैकलॉग, ये है सोलह पीट, सोलह सीट, मतलब है कि चौदह प्लस सोलह इक्वल टू तीस सीट है आपका क्लर्कियल लेवल का पोस्ट। नेक्स्ट है सहायक अवर निरीक्षक, मतलब ये एएसआई का पोस्ट है, असिस्टेंट एसआई का पोस्ट है, मतलब पैंतीस सीट। बहुत ज़्यादा तो नहीं है पैंतीस सीट फ्रेंड्स, थर्टी फाइव सीट, लेकिन जो भी है क्या कर सकते हैं। आगे देखते हैं उत्पाद सिपाही। फ्रेंड्स, इस पर तो थोड़ा सा आ, गमी के बात है कि लास्ट मोमेंट पे उत्पाद सिपाहियों के उम्मीदवारों का उम्मीदवारी ख़त्म कर दी गई, परंतु जो है अब उससे आगे बढ़ना ही ज़िंदगी है। तो फाइव पाँच सौ तिरासी सीट है उत्पाद सिपाही के लिए, जो कि मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज है झारखंड के नौजवानों का। तो देखते हैं फ्रेंड्स पाँच सौ तिरासी सीट में क्या है आगे यहाँ पे नोटिफिकेशन पे। उल्लेखनीय है कि सहायक अवर निरीक्षक के पद को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा स्नातक स्तर संचालन नियमावली एवं 2021 का उत्पाद के पद को अनुसूची में शामिल करने हेतु अनुशंसा अधिसूचना निर्गत करने कार्रवाई की जा रही है। सॉरी एक सेकेंड फिर से। उल्लेखनीय है कि झारखंड सॉरी फ्रेंड्स उल्लेखनीय है कि झारखंड अवर निरीक्षक के पद को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा स्नातक स्तर संचालन नियमावली 2021 उत्पाद सिपाही के पद को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा मैट्रिक टेंथ स्तर संचालन संशोधन नियमावली 2021 के अनुसूची में शामिल करने हेतु अधिसूचना निर्गत करने कार्रवाई की जा रही है। फ्रेंड्स, इसमें जो है ये एसआई का पोस्ट, ये आपका स्नातक स्तर लेवल का रहेगा। ये ग्रेजुएट लेवल का रहेगा आपका एसआई का पोस्ट जो थर्टी फाइव सीट के लिए है। बाद बाकी जो पोस्ट है फ्रेंड्स ये आपका टेंथ लेवल का रहेगा, टेंथ लेवल का। फ्रेंड्स इसमें आ, ये इसका वैकेंसीज बहुत जल्दी एनी how में भी आठ दिन के अंदर आ जाना चाहिए फ्रेंड्स। तो सबसे पहले और एक चीज़ बताना चाहते हैं कि इसमें नियमावली में जो चेंजिंग हुआ है इसके अंतर्गत सबसे पहले फिजिकल होगा जो कि दस किलोमीटर का दस किलोमीटर का रनिंग रहेगा। इसलिए <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, इसलिए हम आपसे कहना चाहेंगे कि आप लोग अभी से तैयारी में जुट जाए। मैं भी तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर एग्ज़ाम कंडक्ट करा दी जाएगी और ये बहुत मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज है झारखंड सरकार में पुलिसियल जॉब के लिए। तो फ्रेंड्स इसमें और उम्र सीमा के बारे में बताते हैं कि उम्र सीमा अट्ठा जनरल के लिए अट्ठारह से, जनरल के लिए फ्रेंड्स अट्ठारह से पच्चीस तक है, मिनिमम अट्ठारह मैक्सिमम पच्चीस साल। और ओबीसी के लिए फ्रेंड्स, ओबीसी के लिए है फ्रेंड्स अट्ठारह से दो साल का छूट है सत्ताईस तक। और फ्रेंड्स एसटी एससी के लिए अट्ठारह से मिनिमम अट्ठारह और मैक्सिमम तीस साल है। और जो गर्ल्स का गर्ल्स है उन लोग का ट्वेंटी एट है फ्रेंड्स, अट्ठारह से ट्वेंटी एट तक है, मतलब अट्ठारह से अट्ठाईस तक है इसमें। और टेन किलोमीटर का रनिंग है आपका, टेन किलोमीटर किलोमीटर का रनिंग है आपको। और सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद फिर रिटेन होगा। उसके आधार पर फिर जिन लोग फिजिकल पास करेगा उन लोग को रिटर्न बुलाया जाएगा, उसके बाद फिर मेरिट बनेगा। चलिए फ्रेंड्स, तो आज इसी के साथ आज का आज का वीडियो ऑफ करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.